महँगाई पर लगाम लगाने के लिए केंद्र सरकार अलग अलग राज्य के शहरों में पैंतीस रुपये किलो की दर से प्याज बेच रही है। साथ ही वह ओपन मार्केट में बफर स्टॉक से प्याज भी जारी कर रही है। इससे प्याज उत्पादक किसानों में नाराजगी है। किसानों का कहना है कि बफर स्टॉक से प्याज जारी करने के चलते इसके थोक कीमत में गिरावट आई है। इससे किसानों को आर्थिक नुकसान हो रहा है। साथ ही किसानों का कहना है कि सरकार को प्याज पर 40 फीसदी निर्यात शुल्क और मिनिमम export price को वापस लेना चाहिए। The times of India की रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय राष्ट्रीय सहकारी उपभोक्ता संघ लिमिटेड एनसीसीएफ और भारतीय राष्ट्रीय कृषि सहकारी विपणन संघ लिमिटेड नाफेड ने अपने बफर प्याज स्टॉक को बाजारों में जारी करना शुरू कर दिया है। इसके चलते नासिक स्थित लासलगांव मंडी में प्याज का औसत होलसेल रेट चार हजार पाँच सौ रुपये प्रति क्विंटल से गिरकर तीन हजार नौ सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल पर आ गया है। हालांकि एक्सपर्ट का कहना है कि प्याज की कीमत में गिरावट ग्रामीण नासिक में सत्तारूढ़ गठबंधन के विधायकों के लिए अच्छी खबर नहीं है। जानकारों का कहना है कि बफर स्टॉक जारी होने के बाद प्याज उत्पादकों के बीच संकट बढ़ जाएगा। ऐसे में दोनों एजेंसियों को नासिक एपीएमसी में प्याज के औसत होलसेल रेट पर किसी भी तरह के प्रभाव से बचने के लिए मौजूदा बाजार मूल्य पर उपज बेचनी चाहिए। इसके अलावा केंद्र को बिना किसी प्रतिबंध के प्याज का निर्यात जारी रखना चाहिए और प्याज पर 40 फीसदी निर्यात शुल्क और एमईपी वापस लेना चाहिए। वहीं महाराष्ट्र प्याज उत्पादक संघ के अध्यक्ष भरत दिघोले ने कहा कि पिछले साल थोक प्याज की कीमत में गिरावट के कारण किसानों को भारी नुकसान हुआ था, लेकिन केंद्र ने तब भी किसानों को कोई राहत नहीं दी। अब जब किसान अपनी उपज के लिए अच्छे दाम पा रहे हैं तो दोनों केंद्रीय एजेंसियों ने अपनी उपज बाजारों में बेचना शुरू कर दिया है। इस फैसले से कीमतें कम होंगी और प्याज किसानों को फायदा होगा। उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय द्वारा जारी बयान के अनुसार दोनों केंद्रीय सरकारी एजेंसियों ने केंद्र के लिए बफर स्टॉक बनाने के लिए चार दशमलव सात लाख मीट्रिक टन ग्रीष्मकालीन प्याज खरीदा है। Bureau report, market times TV.